कपिल, टीवी ने आपको इतना बड़ा स्टार बनाया, पूरी दुनिया में आपको नाम दिया, इतने लोग आपको प्यार करते हैं, लेकिन आप टीवी छोड़कर बार-बार फिल्मों की तरफ भागते हैं। फिल्मों का जो भूत है, ये मुंबई में आकर सवार हुआ या अमृतसर से ही आपके सिर पे सवार था?
जी सर। हेलो मैडम। अ, सर ये तो अमृतसर में तो मैंने कभी नहीं सोचा था एक्चुअली। मुझे तो लगता था मैं सिंगर बनूंगा एक दिन बड़ा होके। और मैं जब पहली बार मुंबई आया ना, ट्रेन में दादर एक्सप्रेस में जा रहे थे, तो 72 सीटर बोगी होती ना ट्रेन का डिब्बा, उसमें से 69 सिंगर ही निकले। तो मैंने वहीं पे, मैंने किसी को बताया नहीं कि मैं, कहते आप क्या करने जा रहे हैं, मैं मेरे है काम है उधर कोई, क्योंकि मैंने सोचा इतने सिंगर हैं हमारे हिंदुस्तान में, टैलेंट की कमी नहीं है। तो ये सर मतलब जब टीवी पे शुरुआत हो गई, लोगों का प्यार मिला, तो फिल्म अपने आप आ गई। लेकिन पहली फिल्म में जब चार हीरोइन मिली ना सर, मैं मज़ा आ गया था सर। तो तो फिर मुझे लगा कि जो हीरो हीरोइन आते हैं मेरे थोड़ी देर के लिए मेरे शो पे, मैं उधर उनके साथ है ना मस्ती मजाक कर रहा हूँ, क्यों ना अपनी खुद की चार हीरोइनें तो हर फिल्म में, पर उसके बाद अगली फिल्म में एक ही मिली। इस फिल्म में वैसे ही मेरे को इतनी टेंशन है बच्चों को पालने की, नौकरी की, वो वाला रोमांस नहीं हुआ जी सर उसके बाद।
लेकिन आप ये बताना भूल गए कि अमृतसर में एक फिल्म की शूटिंग में गए थे आप sunny deol को देखने के बहाने, और वहां धक्के दे के बाहर निकाल दिया था आपको।
जी, हाँ जी। नहीं, धक्के नहीं पड़े थे, आ, बहुत ज़्यादा धक्के पड़े थे। हुआ क्या यार, मेरे को आदत नहीं है, मैं दो मिनट, मेरी बीवी ने कहा था कि रजत जी का शो इतना पॉपुलर है, सेक्सी बन के जाना। एंट्री मेरी हो गई है। अब मैं बताता हूँ वो हुआ क्या सर। तो मेरे पापा की ड्यूटी लगी थी वहाँ पे, वो पुलिस में थे, तो उन्होंने कहा कि gadar फिल्म की शूटिंग हो रही है sunny deol की, तुझे पार्टिसिपेट करना तो आ जा। तो सीन था अमरीश पुरी साहब और अमीषा पटेल जो हैं वो पाकिस्तान जाने लगते हैं और अमीषा पटेल वहीं पे रुक जाएंगी और अमरीश पुरी साहब निकल जाएंगे। अच्छा, हम लोग उस समय, ये 97 की बात है शायद, है ना, ना या 96 की बात है शूटिंग की। तो बड़ा शौक मुझे, तो वहाँ पे ना वो आपको दे देते थे बड़े बड़े बर्तन कि लगे कि देश का बंटवारा हो रहा है और अलग अलग लोग भाग रहे हैं। मैं कैसे कैसे करके डैडी को बोल के, तो बिल्कुल सीढ़ियों से ना अमरीश पुरी साहब और अमीषा पटेल मेरे बिल्कुल आगे थे। मेरे को कुछ हो कि अमरीश पुरी साहब का मैं बहुत बड़ा फैन था, तो मेरे से रहा नहीं गया, तो मैंने मैंने ना ऐसे कर दिया उनको, तो उनकी आवाज़ वो घूमे, अरे कौन है भाई। तो मैं तो मैं ना उसके बाद, अच्छा मुझे तो कहानी पता नहीं थी वो फिल्म की क्या है, वो तो फिल्म देखने के बाद पता चलेगी। अमीषा पटेल हर बार छूट जाएं, अमरीश पुरी साहब ट्रेन पे चढ़ जाया करें। मैं कहा यार ये हीरोइन हर बार ट्रेन ही नहीं चढ़ा जा रहा है इससे। बाद में पता चला कि उनका सीन ही यही था। तो हाँ सर, वो फिर मैंने gadar फिल्म देखी सर, कहीं आता पता नहीं था मेरा। तब मैंने सन्नी पाजी जब आए, मैंने उनको बताया किस्सा, बड़ा वो हंसे, कहते अच्छा तू वहाँ पे था। हालांकि sunny deol आए ही नहीं थे अमृतसर, उनका एक डुप्लीकेट ही कर गया एक दो सीन ना, वो खाली वो मशाल लेके उनको ढूंढना, तो पीछे से शॉट लिए थे। तो सन्नी पाजी आए नहीं थे, हमें देखने को भी नहीं मिला, धक्के अलग से पड़े, सीन अलग से कटा, बेइज्जती अलग हुई। तो ठीक है, पर समय समय की बात है। अब बताओ आप। शुक्र है
ये बात सही है कपिल, टीवी ने आपको इतना बड़ा स्टार बना दिया है, इतनी पॉपुलैरिटी दी है, लेकिन फिल्मों को लेकर ऑब्सेशन तो है।
जी सर।
अब पिछली फिल्म फिरंगी मैंने सुना कि अपनी जेब से 35 करोड़ रुपए फूंक दिए।
मेरे ना मेरे बड़े ताऊ जी अब इस दुनिया में नहीं, वो हमेशा एक बात कहते थे, कहते गरीब आदमी के पास ज़्यादा पैसे आ जाए ना तो वो भी हजम नहीं होते। <laughs> तो वो थोड़ा सर थोड़ा आ गया था बैंक बैलेंस, खुजली हो रही थी, तो मुझे लगा कि लगा देते। वो मैंने दिल से बनाई थी फिल्म और उस प्रोसेस को बड़ा एंजॉय किया।
मतलब कहते हैं कि घर फूंक के तमाशा देखा।
पर हाँ हाँ जी, मैंने देखा जी, वो भी बड़ी स्क्रीन पे जाके देखा। पर ठीक है सर, मुझे लगता है इंसान गलतियां कर करके सीखता है। और पर हाँ, फिल्में मैं करता रहूँगा सर। और ऐसा नहीं है कि मतलब मैं आपको सच्ची बताना चाहता हूँ, बड़ा हम्बल होके साल की 10-12 फिल्में मुझे ऑफर होती हैं। वैसे वो अलग बात है मैं कर नहीं पाता हूँ, बहुत बिजी होता हूँ। और दुनिया बड़ी भेड़ चाल में मैंने देखा बिलीव करती है। ये फिल्म का सीरियस ट्रेलर आया, इसके बाद मुझे सीरियस 9 फिल्में आ गई। मैं कहा आज तक तो मुझे सीरियसली लिया नहीं था किसी ने। तो पर हाँ, जो दिल को अच्छी लगेगी मैं ज़रूर करूंगा सर आगे भी।
लेकिन इस फिल्म का नाम ऐसा क्यों है जैसे पास्ता कोई की कोई किस्म हो या कोई प्लांट हो?
इस फिल्म का नाम वाकई ज़्विगैटो है। जैसा आपका कंसर्न है, ऐसे अक्षय भाजी भी आए थे, कहते तेरी फिल्म आ रही है तेरे नूडल आ रहे हैं। मैं क्या वो हाँ, इसका नाम थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेने में, लेकिन अगर आप फिल्म देखेंगे तो बड़ी बड़ी अपनी देसी कहानी है, अपने हिंदुस्तान की, हिंदुस्तान की नहीं बल्कि मैं कहूँगा कि यूनिवर्सली जब पेंडेमिक में बहुत सारे लोगों की नौकरियां गईं तो उन बहुत सारे लोगों में से एक ये किरदार है मानस का जो जो मैंने निभाया इसमें। सो I am sure लोगों को पसंद आएगी। ट्रेलर का बड़ा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, सो thank you.
मैंने सुना कि नंदिता दास ने आपको इस फिल्म में इसलिए लिया क्योंकि उन्होंने आपका कभी कोई कॉमेडी शो नहीं देखा था।
हाँ, उन्होंने मुझे ऐसा कहा कि मैंने आपका कभी कॉमेडी शो नहीं देखा, मेरे मेरे पास टीवी नहीं है। मैंने कहा चलो भगवान करे ये फिल्म हिट हो, मैं आपको टीवी लेके दूंगा। <laughs> नहीं मतलब मजाक कर रहा हूँ, टीवी हाँ वो टीवी नहीं देखती हैं, बहुत कम देखती हैं। और उन्होंने उन्होंने कहीं आ, मुझे और करण जौहर साहब को फिल्म फेयर होस्ट करते हुए देखा था, जिसमें मैं कुछ बात कर रहा था, उनको मैं बड़ा नेचुरल लगा। तो करण जौहर साहब बोल रहे थे कि फिल्म फेयर की ओपनिंग की, उन्होंने कहा हेलो दोस्तों मैं हूं करण जौहर, और मैंने कहा मुझे तो आप जानते ही हैं। <laughs> तो उनको लगा कि यार ये ना थोड़ा नेचुरल है और इसको मुझे कास्ट करना चाहिए। बहुत अच्छी जौहरी है नंदिता, उनको हीरे की परख है।
और क्या काम किया मैंने फिल्म में। उफ।
लेकिन कपिल, नंदिता दास एक सीरियस फिल्म मेकर हैं, सीरियस डायरेक्टर हैं, आप कॉमेडियन हैं, तो कौन रास्ता भटका?
जी सर, रास्ता सर कोई नहीं भटका। मतलब अब पता क्या है, देखो हम इंसान हैं, हमारे अंदर सारे इमोशन हैं। कभी हम खुश होते हैं, कभी हम उदास भी होते हैं, अपसेट होते हैं, तो सारे मूड हैं अंदर। और मुझे लग रहा है कि ये जो कॉम्बिनेशन है ना, तो इसने सबका ध्यान खींचा पहले तो आ, कि नंदिता दास और kapil sharma एक साथ क्या कर रहे हैं। सो पर हाँ, वो आ, कामयाब रहा हमारा एक्सपेरिमेंट, मतलब जो लोगों के लिए एक्सपेरिमेंट था। पर आ, मुझे सर, मैंने मेरे को मैं पहले थिएटर करता रहा हूँ और मैंने सारे ही कॉमेडी एक्चुअली बाई चांस हुई, पर क्योंकि कॉमेडी लोगों ने देखी टीवी पे, इसलिए लोगों को वो आ, पहले पहले थोड़ा शौक लगा। हालांकि जो मेरे आसपास वाले मेरे यार दोस्त हैं, मेरी फैमिली है, उनको तो पता है कि I am very serious and intellectual person.
<laughs> वो दिख रहा है आप इतनी सीरियस इंटेलेक्चुअल हैं, कनाडा में फिल्म फेस्टिवल में गए, आपने इंग्लिश में एक पूरा इंटरव्यू दे दिया है।
Thank you. मैंने पूरा हाथ खोला उधर, मैंने कहा दो दिन का फेस्टिवल, मैं घर चला जाऊंगा, उसके बाद गोरी समझती रहे मैं क्या बोल के गया हूं। हालांकि बड़ा अच्छा इंटरव्यू रहा। और सर वहां तो फिर भी चल गया, चलो आ, कनाडा में
नहीं, ये रिचार्ज कहाँ से किया?
इंग्लिश का सर वो हो जाता है सर। मैं ना अपने लोगों के साथ इंग्लिश बोलने में डरता हूं, अपने लोग ना गलतियां निकालने लगते हैं, रॉन्ग सेंटेंस। गोरे लोग नहीं, उनको मेन मेन बात समझा दो आप कि आपके मन में फीलिंग क्या है, गोरे समझ जाते हैं। मैं तो सर मेन तो था जब साउथ कोरिया गए, उनकी इंग्लिश मुझे लगता था मेरी इंग्लिश वीक है, उनका तो बेड़ा ही गर्क था मतलब। अच्छा, एक तो इंग्लिश होती है, एक होती इंग्लिश में इंग्लिश, और उनके लोकल एक्सेंट में। उन्होंने जब अनाउंस किया ना मेरा नाम, तो मुझे पता ही नहीं चला पहले तीन मिनट की मेरा नाम ले रहे हैं। Today we have, you know, Indian actor, तो मैं सोच रहा हूं कि आगे मेरा नाम लेंगे, कहते ले लिया जाओ। पर बहुत प्यार मिला सर। एक्चुअली साउथ कोरियन लोग, उनको तो पता नहीं मैं कौन हूँ, अपने क्या करता हूँ इंडिया में, पर वो लोग बड़ा इमोशनल भी हुए, थोड़ा हंसे भी। बाद में उनको जब पता चला कि ये स्टैंड अप कॉमेडी करते हैं, बड़ी मोहब्बत मिली। उन्होंने भी यही बोला, कहते क्या काम किया मैंने फिल्म में। <laughs>
तो आपको उम्मीद है कि फिल्म हिट होगी, या आपने शाहरुख खान से फॉर्मूला सीखा है कैसे हिट करानी है?
सर I am sure लोगों का बहुत प्यार मिलेगा। जैसे ट्रेलर के बाद बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। बाकी जब मैं प्रोड्यूसर बना था ना, तब मेरे को शाहरुख भाई ने थोड़ी सी सलाह दी थी, बोलते थे मत बन। मैं कहा क्यों? कहते क्योंकि फिल्म का ना मैथमेटिक्स तुझे समझ में नहीं आएगा। जो फिल्म अगर मान लो 200 करोड़ कमाती है, कमाती इन द सेंस आप सुनते हो कि वो कमाती है, उसका मतलब होता है 200 करोड़ के अगर टिकट बिके तब जाके, अगर आपकी फिल्म की 100 करोड़ की मेकिंग है और वो 200 कमाएगी तब जाके आपका बराबर आएगा, उसके बाद फिर जो पैसा आएगा फिर उसमें से आपका टैक्स कटेगा 50%। तो फिल्म में इतनी कमाई नहीं है because taxes बहुत होते हैं। उस समय वही बात है, जो पैसे थोड़े से थे तो खुजली थी, समझ में नहीं आई शाहरुख भाई की बात। फिर जब सब लुट गया ना तो फिर समझ में आया शाहरुख भाई क्या कह रहे थे। तो हाँ, बंदा गलतियां करके सीखता है।
वो गाना है ना, सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या किया।
अब क्या कर सकते हैं सर। फिर मैं कभी कभी ये भी सोचता हूँ कि लेके भी क्या आए थे अमृतसर से, है ना, तो जो <laughs> तो जो मिला वहीं पे मिला। जब तक ना आदमी भाग रहा होता है पूरा, हर तरह आपकी वाह वाह हो रही होती है, आपके पास टाइम ही नहीं होता देखने का कि आप कहाँ पे गलत जा रहे हैं। तो जब वो दौर आता है ना, जब आप बैठते हो बाहर आपको गालियां पड़ रही हैं, ये गया बस, है ना, कई ऐसे लोग भी होते हैं, खत्म। अच्छा, अभी वही लोग वापस जब मिलते हैं ना, फिर मैं जाता हूँ कि आ रही है दूसरी फिल्म आ रही है, शो दोबारा शुरू हो गया है, तो मेरे को बड़ा मजा आता है क्योंकि पता भी चल जाता है कि कौन कौन आपके बारे में बोल रहा था। फिर मैं जानबूझ के मिलता हूँ, और पाजी ऑल सेट, तो वो थोड़े शर्मिंदा भी होते हैं। <laughs> बस आप पता ही था आप तो उठोगे दोबारा, मगर साले सब सुनी मैंने तेरी बातें। <laughs> यही लाइफ है सर, मजे हैं बस।
जनता में से जो लोग उनसे सवाल पूछ लेते हैं।
सर मेरा सवाल ये है कि आप सबका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन आपने आज तक कभी किसी न्यूज़ चैनल का मजाक नहीं उड़ाया।
अच्छा जी,
क्या कभी आप उनसे सर सर क्या आप उनसे डरते हैं?
सॉरी,
क्या आपको उनसे डर लगता है?
न्यूज़ तो सर, न्यूज़ का कैसे मजाक कोई बना सकता है? न्यूज़ तो कितनी अच्छी होती हैं, हमें कितना कुछ सीखने को मिलता है।
कपिल, आप कुछ कहना चाहते हो तो कह लीजिए, मैं कुछ नहीं कहूँगा।
पक्का सर? तो ऐसा है, सब न्यूज़ वाले नहीं, कई कई जो यहां पे नहीं है। आप देखना आजकल ना समय बड़ा फास्ट आ गया है सर, पेस बहुत आ गया है। फॉर एग्जांपल क्रिकेट के पांच पांच दिन के मैच होते थे, वनडे आ गए, ट्वेंटी ट्वेंटी आ गए, वो फॉर्मेट जो है न्यूज़ में भी आया, म्यूजिक में भी आया। गाने भी पहले छः छः सात सात मिनट के होते थे, दो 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 ढाई ढाई मिनट के हो गए। न्यूज़ में भी आया। आजकल आप देखो बहुत सारे न्यूज़ चैनल हैं, देश तो वही है, खबरें तो वही ले दे के आती जितनी। तो पहले पहले तो जब प्रोग्राम का नाम रख लेते साठ मिनट में साठ खबरें, प्रोग्राम तो बना लेते ऐसा, उसके बाद खबरें तो होती लिमिटेड। तो शुरू कहां से करते हैं? भारत के प्रधानमंत्री मिले अमेरिका के राष्ट्रपति से, उसी खबर के पांच टुकड़े कर देते हैं। बाइडन ने किया गर्मजोशी से मोदी जी का स्वागत।
एक ही खबर है, मोदी जी से मिलकर खुश हुए बाइडन। फिर वही खबर है, बाइडन भी खुश हुए मोदी जी से मिलकर, खबर वही है। साठ खबरें बोलनी है ना एक मिनट में। अब चालीस बार तो घुमा फिरा के एक खबर सुना दी, पैंतालीसवीं खबर तक आते आते खबरें खत्म हो गई। फिर नॉर्मल खबरें शुरू हो जाती हमारे जैसी। राष्ट्रपति से बात शुरू करके पैंतालीसवीं न्यूज कैसी हो जाती है, मिर्जापुर में औरत ने काटा पति का कान। तो दौसा में पेरेंट्स मीटिंग में आई महिला को ले भागा हेडमास्टर। मतलब बलिया में दहेज मांगने वाले ससुर के मुंह पे थूक के भागी दुल्हन। फिर खबरें ऐसी आती हैं। वाराणसी में शराब पी के आए दूल्हे ने मचाया हड़कंप। मतलब शुरू आपने बाइडेन से किया, फिर तो ऐसा होता है कभी कभी, पर बड़ा मजा आता है ऐसी खबरें सुन के भी। मतलब ऐसा मजाक नहीं है पर होती हैं सर ऐसा।
लेकिन कभी-कभी ऐसी भी खबरें आती हैं कि किसान ने सूअरों को भगाने के लिए हनी सिंह का गाना सुनवाया।
ये आपने सुनी न्यूज ना? देखो सर आप, ये किसी हिंदी पेपर में मैंने भी पढ़ा था, तो उन्होंने लिखा कि हाँ किसान अपनी फसलों को जंगली जानवरों से भगाने के लिए चला रहे हैं हनी सिंह के गाने। उन्होंने ये नहीं बताया कि उसके पीछे जो ग्रूव होता है म्यूजिक, मतलब उनका हैवी म्यूजिक होता है, तो वो सुन के उनको शायद आ, हाँ पर देखो आप कैसी कैसी खबरें आती हैं। वाह।
कपिल, आप, आप जब इतनी न्यूज़ देखते हैं तो आपने देखा होगा कि यू, यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं ज़ेलेंस्की, वो स्टैंड अप कॉमेडियन थे, आजकल पुतिन से लड़ रहे हैं।
जी सर। जी जी।
पंजाब के चीफ मिनिस्टर भगवंत मान, वो भी स्टैंड अप कॉमेडियन थे।
जी।
तो जो कॉमेडियंस हैं उनके लिए एक नया रास्ता खुला है।
या।